नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारा YouTube channel agri biswas पर। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल agri.biswas पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस चैनल पे आपको CG PAT, MP PAT, ICR जितने भी सारे के सारे एग्रीकल्चर रिलेटेड एग्जाम की तैयारी आपको कराया जाता है, साथ में आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराया जाता है। तो दोस्तों कोचिंग में ना करें पैसों की बर्बादी, क्योंकि आप हो agribiswas के साथ। नोट्स के लिए आज ही व्हाट्सअप करें 9644073286। दोस्तों आज हम पशुपालन का कोई मोस्ट इम्पोर्टेंट 20 या 30 क्वेश्चन करने वाले हैं, जो कि इस प्रकार है। हमारा पहला नंबर क्वेश्चन जो कि है हमारा PDF में 162 नंबर में है। तो दोस्तों इसका जो क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार है, बकरी की किस नस्ल को घुमक्कड़ बकरी के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों इसमें 4 ऑप्शन दिया गया है, ऐसे ही सेम टू सेम आपको CG PAT में भी 4 ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। इसमें से कोई एक को आपको राइट क्लिक करना है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो जाएगा ऑप्शन 7 जमुनापारी, जो है बकरी घुमक्कड़ बकरी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों आपको बता दें, छत्तीसगढ़ का नंबर 1 ऑनलाइन कृषि कोचिंग संस्थान करे Complete course घर बैठे। हमारे नोट्स से स्टडी करने पर आपको मिलेगा सिलेक्शन की 100% गारंटी। हमारे YouTube channel agri biswas को सब्सक्राइब जरूर करें। CG PAT notes लेने के लिए भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा आगे का जो क्वेश्चन है 162 नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। 163 नंबर क्वेश्चन, बकरे की किस नस्ल का शरीर का आकार त्रिकोणाकार होता है। दोस्तों ये क्वेश्चन में मोस्ट इम्पोर्टेंट है। दोस्तों मैं बार बार बोल रहा हूँ, सारे के सारे क्वेश्चन हमारे चैनल पर जो कि है, जो कि सब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड किए जाते हैं। तो दोस्तों 163 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ब, बारबरी नस्ल की जो बकरी है वो आकार में त्रिकोणाकार होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं 164 नंबर क्वेश्चन। दोस्तों इसी टाइप का लंबा चौड़ा PDF आपको मिल जाएगा, हमारे व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कीजिए। आपको नोट्स किसी प्रकार का एक एग्जाम का नोट्स भी आपको हर प्रकार के एग्जाम का नोट्स आपको मिल जाएगा, जैसे कि CG PAT हो गया, MP PAT हो गया, ICAR हो गया, BHU हो गया, सारे के सारे हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हम कराएंगे आपको। आगे 164 नंबर क्वेश्चन, बारबरी नस्ल का भारत में उत्पत्ति स्थल है। तो दोस्तों कौन सा जिला है, तो इसमें आपको जो है क्लिक करना है कौन सा, तो इसमें 164 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक ऑप्शन आ, उत्तर प्रदेश का इटावा जिला। इटा लिखा है लेकिन यहाँ पे इटावा जिला होता है, कहीं कहीं पे इटा लिखा है तो आपको उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। आगे देखते हैं 165 नंबर क्वेश्चन, बकरे की किस नस्ल की पीठ झोल मतलब ढलान होता है। तो दोस्तों ये 165 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन स सिरोही। आगे देखते हैं 166 नंबर क्वेश्चन, बकरे के किस नस्ल के कान हिरनी जैसा होता है। 166 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन स बारबरी।
आगे देखते हैं 167 नंबर क्वेश्चन, बकरे की किस नस्ल के पिछले हिस्से जांघों पर घने लंबे बाल पाए जाते हैं? तो 167 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन अ टोगनबर्ग जिसे कहा जाता है, ऑप्शन अ। 168 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बकरे की कौन सी नस्ल का पेट धनुषाकार होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 168 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन अ सिरोही, जिसका पेट जो है धनुष के आकार में होता है। आगे देखते हैं 169 नंबर क्वेश्चन, बकरे की कौन सी नस्ल के सींग घुमावदार होता है? तो दोस्तों हमारे YouTube channel agri विश्वास को सब्सक्राइब जरूर करें और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ब बारबरी, इसका सींग जो है घुमावदार आकार का होता है। 170 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बकरे की कौन सी नस्ल का दुग्ध काल सबसे लंबा माना जाता है? तो 170 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ब टोगनबर्ग, जिसका दुग्ध काल सबसे ज़्यादा लंबा टाइम तक चलता है। 171 नंबर क्वेश्चन, बकरे की किस नस्ल को दूध की रानी के नाम से जाना जाता है? दोस्तों ये तो आप सभी को पता होगा, दूध की रानी सानेन को कहा जाता है। 172 नंबर क्वेश्चन, बकरे की किस नस्ल के नाक, कान, अयन पर काले धब्बे होते हैं? तो दोस्तों 172 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन स सानेन। दोस्तों इसी टाइप का नोट्स लेने के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारा नंबर स्क्रीन पर या ऊपर दिया गया है। बकरे की कौन सी नस्ल सींग रहित होती है? दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि पूछे जाते हैं बार बार, जिसका राइट आंसर है टोगनबर्ग जो है सींग रहित होता है। आगे देखते हैं 174 नंबर क्वेश्चन, बकरे की कौन सी नस्ल बांध कर पाली जाती है? तो 174 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बारबरी, जिसे बांध कर पाली जाती है। 175 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बकरे की नस्ल की खरीदी पर किसानों को पशुपालन विभाग द्वारा अनुदान दिया जाता है। तो दोस्तों कौन सी नस्ल है जिसे खरीदने पर अनुदान दिया जाता है? तो 175 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन 10 सिरोही, जिसे खरीदने पर आपको सहयोग राशि कुछ डिस्काउंट में दिया जाता है या कुछ मिलता है आपको, सब्सिडी नाम से जाना जाता है उसे। भारत में बकरे की सबसे बड़ी नस्ल कौन सी है? दोस्तों 176 का जो राइट आंसर हो जाए वो हो जाएगा ऑप्शन 1 जामुनापारी, जो कि सबसे बड़ी नस्ल है। 177 नंबर क्वेश्चन, राष्ट्रीय ऊंट वंशीय पशु अधिनियम कब पारित हुआ? तो 177 का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन ब 2014 से। आगे देखते हैं 179 क्वेश्चन देखते हैं, ऊँट को राज्य पशु का दर्जा कब मिला? ऊँट को राज्य पशु का दर्जा कब मिला? तो 179 का जो राइट आंसर है 19 सितंबर 2014 को मिला। आगे देखते हैं 180 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ऊँट अपने शरीर का भार का कितने प्रतिशत सूक्ष्म